नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Ruchi Dharman Pathshala में। बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी, आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। त्यौहार बहुत सारे हैं तो उनकी तैयारियों में लगे होंगे और कहीं ना कहीं अपनी पढ़ाई को भूल गए होंगे। लेकिन कुछ बच्चे हैं, नो डाउट त्यौहार मनाना जरूरी है, अपनी कला, संस्कृति, तीज त्यौहार, परंपराओं, मान्यताओं से जुड़ना भी जरूरी है। उसको मनाएं, घर भी जाएं, लेकिन वापस आकर सही समय पर तुरंत तैयारी में लग जाएं, क्योंकि त्यौहार मनाने का मजा और ज्यादा तब आएगा जब आप मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की पोस्ट लेकर जाएंगे और अपनी कमाई से अपनी बहन के लिए, अपने भाई के लिए, अपने परिवारजनों के लिए गिफ्ट लेकर जाएंगे, है ना। तो अब आपके द्वारा एक प्रश्न किया गया था कि मैम शॉर्ट नोट्स कैसे बनाएं, तो ये शॉर्ट नोट्स वाला जो वीडियो था वो मैंने आपको बताया, लेकिन अब आपके लिए आपके जहन में प्रश्न आया कि पेपर फाइव के शॉर्ट नोट्स कैसे बनाएं, तो आज ये वीडियो पेपर फाइव के शॉर्ट नोट्स बनाने से रिगार्डिंग ही है। अब वहां पर मैंने आपको लास्ट वीडियो लेक्चर में शॉर्ट नोट्स दिखाए थे कि ऐसे ऐसे बनाएं, आज मैं आपको शॉर्ट नोट्स बनाकर बताऊंगी, तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा, अगर आप शॉर्ट नोट्स बनाने की बात करते हैं तो शॉर्ट नोट्स बनाने के क्रम में मैं केवल आपको यहाँ पर सात चीजें बताऊंगी, है ना। और इन चीजों को अगर आप ध्यान में रखते हो, इन पॉइंट्स को, तो आपको आपकी पोस्ट डिप्टी कलेक्टर या डीएसपी जो भी आपकी डिजायर पोस्ट है वो मिल जाएगी। केवल आपको ये सेवन स्टेप मेथड अपनानी है। सबसे पहले नॉट इवन हिंदी का सिलेबस, सिर्फ हिंदी का ही या पेपर फाइव के शॉर्ट नोट्स ही क्यों, आप किसी भी शॉर्ट नोट्स में इस मेथड को या किसी भी सब्जेक्ट में इस मेथड को अप्लाई कर सकते हो, है ना। अगर आप देखें तो सबसे पहले शॉर्ट नोट्स बनाने के क्रम में मैं बोलूंगी, इवन शॉर्ट नोट्स या नोट्स बनाने के क्रम में सबसे पहले आपके पास में सिलेबस सामने हो और लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर सामने हो। बार बार मैं बोल रही हूँ, आपका रोड मैप तभी क्लियर होगा। आप मेरे जितने भी वीडियो उठाकर देखेंगे, मैं हर वीडियो लेक्चर में केवल दो ही बात पर जोर देती हूँ। सबसे पहले वो है आपका सिलेबस और आपका लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर का बुकलेट। मैं सॉल्व क्वेश्चन पेपर के बारे में बात नहीं कर रही हूँ, मैं केवल आपको ये बताने के बारे में बात कर रही हूँ या इतना जानने के बारे में बात कर रही हूँ कि आपके पास केवल क्वेश्चंस हो कि क्वेश्चन कैसे पूछता है mppsc, और ऐसा नहीं कि कोई भी क्वेश्चन, क्योंकि सिलेबस चेंज हो गया है इसीलिए आपके पास में सिलेबस होना चाहिए, क्योंकि अभी आपके पास में बेस पेपर नहीं मिलेगा कोई, तो आपके उसी सिलेबस में से कैसे प्रश्न आ, आ रहे हैं, है ना। कौन बताएगा आपको? सिलेबस बताएगा कि आपने जैसे मध्य प्रदेश की इकोनॉमिक्स है, पहले भी था सिलेबस में, आज भी है सिलेबस में, लेकिन कुछ नए पॉइंट्स जोड़े और कुछ ट्रेडिशनल पॉइंट्स आज भी हैं।
है ना। तो उन ट्रेडिशनल पॉइंट्स में से या उन ट्रेडिशनल सिलेबस में से कैसे प्रश्न आए, आपको केवल वो देखना है। अदरवाइज जो आपके सिलेबस में नहीं है, आपने वो क्वेश्चन देख लिया, वो आना है ही नहीं। तो इसीलिए एक रोड मैप क्लियर करता है आपका सिलेबस और लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर। फिर आपको टीचर की भी जरूरत नहीं पड़ेगी या किसी मेंटर की भी ये जरूरत नहीं पड़ेगी कि बताओ इस साल कौन सा प्रश्न आ सकता है। अगर आप पांच से छह बार खुद से एनालिसिस करते हैं सिलेबस लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को लेकर, अपने सामने रखकर पढ़ाई करते हैं, धीरे धीरे आपके अंदर ये स्किल खुद डेवलप हो जाएगी। बात समझ में आ रही है बेटा, है ना? लेकिन इतनी स्किल डेवलप करने में टाइम नहीं बर्बाद करना है आपको। क्यों? क्योंकि ये स्किल आपके टीचर या आपके मेंटर के अंदर पता है कब आती है? खुद ही बताती हूँ, जब वो पांच छह बार एग्जाम को खुद दिया होता है, है ना। मैंने एक डिफरेंस देखा है, है ना। आपके टीचर जो होते हैं वो एग्जाम देते रहते हैं, अभी भी एग्जाम दे रहे हैं, एग्जाम में कई कई बारी फेल भी होते हैं और कोई बड़ी बात नहीं है फेल होना, हम खुद भी हुए हैं फेल और आप में से कई लोग होंगे क्योंकि एकदम से सफलता नहीं मिलती है। तो हम अपने उस फेलियर से, फेलियर नहीं, फेलियर नहीं बोलना चाहिए, असफलता से ये सीखते हैं कि यार ये प्रश्न आया था, ये नहीं करना चाहिए था, कहाँ गलती हो गई, ये नंबर यहाँ पर कम थे, है ना। और कई बार कुछ अदर फैक्टर भी होते हैं जो आपको एग्जाम से बाहर कर देते हैं। जरूरी नहीं है कि केवल आप यहाँ पर एग्जाम के, एग्जाम से डिस्क्वालीफाई होने के कारण बाहर हो, कई अदर फैक्टर भी होते हैं जिसमें एक लक फैक्टर भी शामिल है, ठीक है, जिसे आप लोग बोलते हैं। खैर, अब यहाँ पर देखें तो उनके अनुभव से आप अपने पेपर को क्या कर सकते हैं, एनालिसिस करवा सकते हैं। तो उसके लिए आपको एक मेंटर की आवश्यकता पड़ती है और खुद अपने मेंटर बनोगे तो टाइम टेकिंग प्रोसेस होती है। तो डिसीजन अप टू यू कि आप खुद के अनुभव से सीखना चाहोगे तो आपको ज्यादा टाइम लगेगा, लेकिन ये बहुत पक्के अनुभव होंगे, है ना, इनकी जड़ें मजबूत होती हैं। और अगर आप दूसरों ने बताया है उनके अनुभव से सीखकर अपना टाइम बचाकर आगे बढ़ना चाहते हो तो इससे बेटर कुछ भी नहीं है, आपको सिलेक्शन बहुत जल्दी मिलेगा, ठीक है। तो अब देखते हैं, जैसे ही आपने लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर और सिलेबस को निकाला, आपके सामने रोड मैप क्लियर हो गया। अब उसके बाद में आपको पता है कि मेरा ये सिलेबस है, ऐसे क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं। अब आपको जाना है मार्केट या फिर जहां से भी आपको नोट्स लेकर आना है, उन नोट्स को केवल देखना है। अभी एकदम से नोट्स नहीं खरीदना है कि इस दुकान में लाल नोट्स आए उसको खरीद लिया, इसके नीले नोट्स आए उसको खरीद लिया, ठीक है, इसके पीले नोट्स आए उसको खरीद लिया, किसी ने क्वेश्चन बुकलेट ही बनाई है उसी को खरीद लिया और नोट्स कलेक्टर बन गए डिप्टी कलेक्टर की जगह, और एक सब्जेक्ट के इतने नोट्स हो गए। नहीं, है ना। अगर आप मेरी हिंदी की बात करोगे बेटा तो संधि के नियम हर बुक में सेम होंगे, एक दो इधर उधर हो सकते हैं। तो आप केवल एक नोट्स का चयन करें, आपको जो नोट्स सबसे अच्छा लग रहा है जिसमें आपके सिलेबस का पूरे टॉपिक कवर है और अच्छे से कवर है, है ना। बार बार बता रही हूँ, सिलेबस बदला है, सचेत कर रही हूँ। मैंने कई नोट्स देखे हैं जिसमें केवल हेडिंग लिख दी है, अंदर कुछ नहीं है, है ना। और कई लोग हैं जो बहुत शानदार नोट्स बना रहे हैं और उनके नोट्स देखे भी नहीं जा रहे। क्यों? क्योंकि नाम नहीं है। तो आप किसी के नाम से नहीं आए, आप तो खुद गुणवत्ता चेक करें, है ना। क्योंकि कई बार ऐसा होता है है ना, कि आप यहाँ पर नोट्स में हेडिंग बस देखते हैं और अंदर कुछ नहीं है। तो प्लीज पूरी चीज देखें, वहां पर नोट्स को अंदर तक पूरा देखें, और वो आपको कैसे देखना आएगा, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर सिलेबस आपके सामने होगा। सिलेबस के हर एक टॉपिक से उसको मिलाएं, पचास घंटे लग रहे हैं, लगने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और एक बार आपका नोट्स आ गया, जैसे अब मैं बात करूं पेपर फाइव के नोट्स किसके अच्छे क्या अच्छे, तो ऑब्वियस सी बात है खुद पढ़ा रही हूँ पेपर फाइव, तो आपको रिकमेंड तो नहीं करूंगी कि बाहर के नोट्स लो, क्योंकि जितनी बात मैं कर रही हूँ उस पर मैंने मेहनत किया है, तो मैं मेरे ही पेपर फाइव के क्लास नोट्स आपको लेने के लिए बोलूंगी, है ना। Madam hard copy print out और ये सब तो अभी अवेलेबल नहीं है, वो हमारे पास में, हमारे पास जब भी अवेलेबल होगी यूट्यूब का आपको आपको अपडेशन मिल जाएगा, लेकिन हमारे पास में क्लास नोट्स अवेलेबल है, हमारे पास में इसके फुल नोट्स अवेलेबल हैं, आप इस नोट्स को पढ़ सकते हो और फुल कोर्स भी हमारे पास में अवेलेबल है, ठीक है। इसके अलावा आपको लगता है कोई ऑथेंटिक राइटर है जिसकी बुक हमको पढ़ना है, हरदेव बहारी की पढ़ना है, ठीक है, या और कोई बुक पढ़ना है, है ना, तो आप वो भी प्रेफर कर सकते हो, ठीक है। या आपके मेंटोर ने, आपके कोचिंग इंस्टीट्यूट ने आपको जो नोट्स प्रेफर करा है, मैं उसके लिए भी रिकमेंड आपको करूंगी, आप उनको पढ़ सकते हो, है ना, क्योंकि वो टीचर मेहनत करके वो नोट्स बना रहे हैं, जिस भी कोचिंग को आपने ज्वाइन करा है उनको देखिए और पढ़िए, है ना, रेदर देन कि आप अलग कोई बुकलेट पढ़ें। अगला, आपने जो भी नोट्स लाया उसको आपने चयन कर लिया, अब उस नोट्स को आपको थ्री स्टेप मेथड अप्लाई करके क्या करना है, पढ़ना है। थ्री स्टेप मेथड मतलब मैंने आपको पहले ही शॉर्ट नोट्स वाले वीडियो में बताया है, अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को जाकर देखो, उसमें मैंने पूरा डिटेल बनाया बताया है कि कैसे आप वहां पर उसको पढ़ोगे। सबसे पहले आपको रीडिंग करना है पेंसिल की मदद से या पेन की मदद से, फिर उसके बाद आपको हाईलाइट करना है उन टॉपिक्स को जहां से आप शॉर्ट नोट्स बनाओगे, उनके कीवर्ड्स को, और थर्ड में आपको शॉर्ट नोट्स बनाना शुरू करना है धीरे धीरे। अब शॉर्ट नोट्स बनाना जैसे ही आप शुरू करोगे तो ये आपका टॉपिक आ गया। आप शॉर्ट नोट्स हमेशा कोरे पेज में बनाओगे, है ना। अब कोरे पेज में सपोज करो आपने शॉर्ट नोट्स बनाना चालू करा, ये है आपका कोरा पेज। आपने अब देखो उदाहरण के लिए जैसे आपने पूरी वर्णमाला पढ़ ली, है ना, मैं आपको जैसे शॉर्ट नोट्स एक पेज में बना के बता रही हूँ दस पेज का, है ना, केवल बीस पेज में हिंदी के नोट्स खत्म हो जाते हैं। एक टॉपिक उठाया आपने वर्णमाला, आपने वर्णमाला पढ़ ली। अब पूरी वर्णमाला पढ़ने के बाद में आपको पता चला कि यार ये बावन अक्षर से रिलेटेड कुछ प्रश्न बन सकते हैं। नो डाउट वर्णमाला सिलेबस में नहीं है, है ना, लेकिन उसके कॉन्सेप्ट पे बेस्ड बहुत सारी चीजें हैं, तो वो आपको पढ़ना है। संधि है सिलेबस में, आपने पूरी संधि पढ़ ली सपोज करो। अब उसके बाद संधि का सिनॉप्सिस आपका एक पेज में बन जाना चाहिए पूरे नियम के सहित विथ एग्जाम्पल। बस समझ में आई कैसे? अब देखो जैसे आपने सपोज करो वर्णमाला पढ़ी, आपको पता है वो बावन अक्षर से प्रश्न बन रहे हैं, आपने उन बावन अक्षर को पूरे एक पेज में लिख लिया। और शॉर्ट नोट्स बनाने के लिए दो से तीन कलर के पेन का यूज करना, लेकिन mppsc की जब टेस्ट सीरीज दोगे तब वहां पर बिल्कुल दो कलर के पेन से यूज नहीं करना है आपको। क्यों? क्योंकि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग में या तो आपको ब्लैक या तो ब्लू कलर के पेन से लिखना होता है। Got it? आप बिल्कुल भी डबल पेन नहीं यूज करेंगे। लेकिन जब आप शॉर्ट नोट्स बना रहे हैं आप ब्लैंक पेपर को यूज करोगे, अगल बगल में जगह खाली छोड़ोगे और दो से तीन कलर के पेन का प्रयोग करके शॉर्ट नोट्स बनाओगे। क्यों? क्योंकि वो विजुअल इफेक्ट क्लियर करता है, आपको क्रिएट करता है। फ्लो चार्ट बनाते हो आप, डायग्राम बनाते हो, कभी कहीं पर ट्राइंगल बनाते हो, तो वो इमेज आपके दिमाग में चिपक जाती है और वो लॉन्ग लास्टिक आपको याद रहती है, है ना। तो इसीलिए ये दो तीन चीजें आपको याद रखना है। अब जैसे सपोज करो आपने लिखा अ, पूरी वर्णमाला लिख ली, अ आ ई ई, पूरे एक पेज में लिखना है, उ उ री ए आई ओ आओ, इतनी ही लिखना है, है ना। और अम और आहा को नीचे। अब केवल इससे देखो, आपने पूरे एक पेज में लिखा है ना। फिर उसके बाद में आपने यहां पर लिखा क्या, क ख ग घ अंगा, च छ ज झ इया, ठीक है, ट ठ ड ढ अणा। इस वाले टॉपिक को आप चाहें तो फास्ट फॉरवर्ड में करके देख सकते हैं क्योंकि अभी मैं यहां लिख रही हूं, ठीक है। त थ द ध न प फ ब भ म, फिर स्पेस छोड़ी आपने, फिर नीचे लिखा य र ल व, फिर उसके बाद में श श स ह, फिर छ त्र ज्ञ और श्र, ये लिखा आपने, ठीक है। अब ये वर्णमाला आपने लिख ली। आपके एक पेज में देखना कितनी सारी बातें हैं। सबसे पहले आपने एक अलग कलर का पेन उठाया, ये, ये, ये और ये, है ना, इक्वल टू यहां पर आपने बकायदा लाइन बनाई और उसके बाद लिख दिया कि ये सारे के सारे क्या हैं आपके ह्रस्व स्वर, पंडित कामता प्रसाद गुरु के अनुसार। ये हो गया। फिर उसके बाद में आपने यहां से एक दो तीन को अलग कलर से गोला करा और उनके नीचे हाईलाइट किया और उसके साथ में इन चार को ऐसा बॉक्स में बनाकर लिख दिया। बात समझ में आई? ये पंडित कामता प्रसाद गुरु के अनुसार ये वाले दीर्घ स्वर हैं, है ना, लेकिन उच्चारण और मात्राओं के आधार पर ये पूरे दीर्घ स्वर हैं। तो दीर्घ स्वर बराबर आपने केवल अपनी पहचान के लिए, समझ के लिए तीन प्लस सात लिख लिया और इसके ब्रैकेट में यहां पर लिख दिया क्या, संयुक्त स्वर।
तो ये शॉर्ट नोट्स हो गए। अब पता है इसमें क्या हो गया? सबसे पहले आपने स्वरों के वर्गीकरण में पंडित कामता प्रसाद गुरु का वर्गीकरण करा और उन्होंने स्वरों के वर्गीकरण में दो टाइप से स्वर बांटे, है ना, जहां पर उन्होंने जो ये ह्रस्व स्वर उच्चारण मात्रा के आधार पर बोले गए हैं इन्हें मूल स्वर के रूप में व्याख्यायित करा और बोला कि मूल स्वरों की संख्या कितनी है, चार, है ना, जो स्वतंत्र रूप से बने हैं और वो कौन कौन से, छोटा अ, ई, उ और री। फिर उसके बाद उन्होंने बोला कि संधि स्वर होते हैं, संधि स्वरों की संख्या दो टाइप से होती है, तीन, ये बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा उ जो है ये दीर्घ स्वर है और ये ए, आई, ओ, औ जो है वो संयुक्त स्वर है। और इतनी बात उन्होंने करके स्वरों का क्लासिफिकेशन दे दिया। फिर उच्चारण और मात्रा के आधार पर आप स्वर जब देखते हो तो उसी चीज को जिसको पंडित कामता प्रसाद गुरु ने मूल स्वर बोला था, इनने ह्रस्व स्वर बोला और इनको संयुक्त स्वर को जो पंडित कामता प्रसाद गुरु ने बोला और जो दीर्घ स्वर को बोला, इन दोनों को सम्मिलित रूप से बोला उच्चारण मात्रा के आधार पर कितने, सात। और ये मैंने भली भांति आपको मात्रा के साथ पढ़ाया है और बताया है क्लास में कि ये क्यों जरूरी है, क्योंकि छंद में यही सात स्वर आपके दीर्घ स्वर के रूप में आएंगे जिनकी मात्रा यहाँ पर ऐसी होगी। बात समझ में आ रही? अब उसके बाद में आपने अयोगवाह देखा तो अयोगवाह को आपने यहाँ पर बॉक्स बनाया और यहाँ पर केवल अयोगवाह लिख दिया। एक पेज में ही आपका ये पूरा सज गया। उसके बाद आपने ये पूरी की पूरी लाइन को हटाया और यहाँ पर लिख दिया आपने कौन सा सर, यहाँ पर अगर आप इनको देखो तो ये जो सॉरी व्यंजन कौन सा लिख दिया, अगर आप इन व्यंजन को देखो तो ये भी व्यंजन जो है वो कौन से व्यंजन है, स्पर्शी व्यंजन है, या फिर इन्हें ही कौन सा व्यंजन कहते हैं, वर्गीय व्यंजन, है ना। तो आपने केवल इतने में ये लिख दिया। अब उसके बाद आपने यहाँ पर एक अलग कलर के पेन को निकाला और यहाँ पर बॉक्स बनाया और यहाँ पर इनको लिख दिया, ये क्या है, पंचमाक्षर, या फिर इन्हीं को क्या कहा जाता है, अनुनासिक, सॉरी अनुस्वार या फिर नासिक्य, ठीक है। अब ये जो ड और ढ आपने अलग से लिखा है इसे आपने नाम दे दिया कि ये क्या है, द्विगुण या फिर आगत या फिर उत्क्षिप्त, ठीक, आदि और भी नाम है उसके। अब उसके बाद जब आप आगे गए तो आपने यहां पर देखा कि ये वाले जो स्वर हैं या र ल व, ठीक है, या र ल व, इन्हें कहा जाता है, सॉरी स्वर नहीं भैया, व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन।
बस समझ में आ रही? अब उसके बाद ये जो लास्ट में है इसे कहा जाता है श श श ह को, स श स और ह को, इन्हें कहा जाता है ऊष्मीय व्यंजन या फिर इन्हीं को कहा जाता है संघर्षी व्यंजन। Got it? और उसके बाद लास्ट वाला जो आप देखेंगे यहां पर, इसे कहा जाता है संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन। तो आपने देखा एक ही पेज में आपने अलग-अलग पेन का प्रयोग करके ये चीज बना ली। अब आपको एक ही पेज में ये सारी चीजें मिल गई। अब उसके बाद आपको लगता है यार मेरे को संयुक्त व्यंजन अलग चीजें नहीं समझ में आ रही, तो एक पेज के क्या कर लो, दो पॉइंट कर लो। और उसके बाद कुछ कॉन्सेप्चुअल चीजें हैं, जैसे आप यहां पर लिख दे क्या, संयुक्त वर्ण। कैसे आया हुआ प्रश्न है। अब आपने लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर देखा है, अगर प्रश्न आता है कि संयुक्त वर्ण किसे कहते हैं, तो वर्ण के अंतर्गत स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण दोनों आएंगे, है ना। लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर से देखो कैसे आप नोट्स बनाते हो, क्योंकि आप अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन नोट्स बना रहे हो, है ना। अब आ रहे हैं, अगर आप देखो तो इसमें आपने प्रश्न आ गया कि संयुक्त वर्ण किसे कहते हैं, तो आपने संयुक्त स्वर वर्णों को अलग कर दिया और संयुक्त व्यंजन वर्णों को अलग कर दिया। और यहां पर कॉपी के दो पेज में कॉन्सेप्ट लिख लिया आपने। देखा ए, आई, ओ और औ, ये यहां पर संयुक्त स्वर है। A is the combination of a plus E, I is the combination of a plus A, ठीक है, O is the combination of a plus उ, ठीक है, और औ is the combination of a plus O. और छोटे फॉर्मेट में लिखना है आपको, ठीक है, यहाँ पर क्योंकि अब मैं आपको बता रही हूँ इसलिए बड़े वे में लिख रही हूँ। अगर इसको देखोगे तो ठीक है, सॉरी, छ, त्र, य और श्र, तो छ इज द कॉम्बिनेशन ऑफ क प्लस श, बहुत ध्यान से हलंत वाला। त्र इज द कॉम्बिनेशन ऑफ त प्लस र, ज्ञ इज द कॉम्बिनेशन ऑफ ज प्लस इया, और श्र इज द कॉम्बिनेशन ऑफ स प्लस र। अब प्रश्न कैसा भी आ जाए आप इससे कर लोगे। आया हुआ प्रश्न संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं, तब उस कंडीशन में केवल आपको ये लिखना है। प्रश्न आता है संयुक्त स्वर किसे कहते हैं, तब ये लिखना है। संयुक्त वर्ण किसे कहते हैं, तो ऐसा रिप्रेजेंटेशन करना है तीन नंबर में कि स्वर और व्यंजन दोनों आ जाए। और कैसे करना है इसके लिए मैंने आपको आंसर राइटिंग बताई हुई है।
बात समझ में? तो ऐसे ये आपको शॉर्ट नोट्स कैसे बनेंगे? जब आपको पूरा पूरा वो टॉपिक दो बार रीड करके हो गया हो। आपने देखा यहाँ पर मैंने आपको ये टॉपिक के सामने कुछ रीड नहीं किया, क्यों? क्योंकि पढ़ा पढ़ा के चीजें याद है कि इस, ये चीज इसी सीक्वेंस में है। लेकिन आपको मास्टर नहीं बनना है कि आप दिन भर सुबह से लेकर शाम तक अनाराम पढ़ा रहे हो, नहीं, आपको सिलेक्शन लेना है बेटा। अब चूंकि ये यूज टू हो गया, आप पूरे दिन भर में दस बार, अगर दस लेक्चर हैं तो, है ना, और अब अब यूट्यूब का भी है, या पांच लेक्चर है, छह लेक्चर है, आप पूरे दिन भर में पांच से छह बार एक टॉपिक को पढ़ रहे हो और पढ़ा रहे हो, तो ऑब्वियस सी बात है आपको ये याद हो जाएगा। लेकिन आप क्या कर रहे हो, तीन बार पढ़ोगे उस चीज को। सबसे पहले हाईलाइट करोगे, सॉरी अंडरलाइन करोगे पेंसिल से, फिर उसके बाद कीवर्ड्स देखोगे, हाईलाइट करोगे। वो हाईलाइट किससे होंगे? लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर के आए हुए प्रश्नों से, है ना। और उसके बाद आप शॉर्ट नोट्स में कन्वर्ट करोगे। और पूरे पूरे पेपर फाइव और पेपर सिक्स का फुल कोर्स Ruchi Dharman Pathshala में अवेलेबल है, जिसमें मैंने शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में आपको पढ़ाया भी है, कहीं कहीं पर डिस्क्रिप्शन भी दिया है, पूरी पूरी चीज नोट्स के साथ में आपके Ruchi Dharman Pathshala के प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। पेपर फाइव सेपरेट भी अवेलेबल है, पेपर सिक्स सेपरेट भी अवेलेबल है, पेपर फाइव और पेपर सिक्स दोनों का कंबाइंड कोर्स भी अवेलेबल है। मतलब पूरे तीन सौ नंबर का हिंदी का आपका यहाँ पर पूरा एक एक चप्पा चप्पा चिट्ठा चिट्ठा अवेलेबल है। इसके अलावा इनकी test series, challenge program, mentorship program, answer writing program, ये सारी चीजें Ruchi Dharman Pathshala के प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। जैसे अभी अगर आप बात करें कि निबंध कैसे लिखना है, तो हमने इसके लिए एक नया इनिशिएटिव लिया है, निबंध अभ्यास महाक्रांति में आपके जितने भी उनचास टॉपिक जो आपको दिए हैं, उनचास से पचास टॉपिक, वो उन पे बेस्ड टॉपिक प्लस उसके साथ साथ जो करंट अफेयर के समय समय पर जब भी मेंस रहता है, कुछ नए टॉपिक अगर लगते हैं तो वो मैं आपको बताती हूँ। और कुछ परंपरागत टॉपिक होते हैं समसामयिकी मुद्दे और समस्याओं के और उनके निराकरण के, तो वो तो हम इसी के साथ में करेंगे। तो ये सारी चीजें आपके और Ruchi Dharman Pathshala के प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। अगर आपको लगता है पेपर फाइव और पेपर सिक्स आपको यहाँ से पढ़ना है तो आप बिल्कुल यहाँ से इसे ज्वाइन कर सकते हो। तो ये मेरे तरफ से था शॉर्ट नोट्स बनाने की चीजें। अब इस क्रम के बाद में जब आपके शॉर्ट नोट्स बन जाते हैं, शॉर्ट नोट्स बनने के बाद में ऐसा नहीं कि बनाकर छोड़ दिया और उसको पढ़ा ही नहीं, अब रिवीजन चालू होता है। शॉर्ट नोट्स का रिवीजन करना बहुत जरूरी है ताकि वो कीवर्ड्स जो हैं वो आपको याद हो रहे हैं कि नहीं। आपने रिवीजन किया, रिवीजन के बाद में आप उसके साथ-साथ कोई भी टेस्ट सीरीज जो आपको लग रहा है अपने एनालिसिस के लिए जरूर दें। टेस्ट देने से आपको एग्जाम जैसे पहले से माहौल मिल जाता है, ताकि एग्जाम हॉल में आप time management, copy management, page management और राइटिंग मैनेजमेंट कर पाए। क्यों? क्योंकि पेपर फाइव की अब जो टाइम लिमिट हो गई है वो हो गई है बेटा दो घंटे।
टाइम ड्यूरेशन चेंज हो गया है और ये अब टास्क बन सकता है। उसके पीछे रीजन है, ये सबसे लास्ट में पेपर हो रहा है, है ना, और सबसे लास्ट में पेपर हो रहा है मतलब आपकी अंगुली की अच्छी खासी पांच दिन तक, चार दिन तक एक्सरसाइज हो चुकी है और दिमाग की भी, है ना, थक चुका है। तो उस कंडीशन में दो घंटे में मैनेज करना इस चीज को थोड़ा टास्कफुल हो सकता है। रिवीजन नहीं करोगे तो और ज्यादा होगा, और रिवीजन ऐसा करना कि वो 20 पेज के शॉर्ट नोट्स आपको पूरे 200 पेज याद दिला दे। केवल पूरी हिंदी 20 पेज में आ जानी चाहिए, 20 से 25 पेज आ सकती है मैडम 100%। केवल वोकेबलरी को अलग कर देना, वोकेबलरी की तो अलग ही ऐसी कॉपी बना लो, एक पेज में चार वाली, उसको पढ़ते जाओ सुबह दोपहर शाम डोज की तरह, है ना, ठीक है। और उसके बाद टेस्ट सीरीज जितनी दे रहे हो आप, उसके बाद जो भी नया सीखने मिलता है आंसर राइटिंग में, उससे अपने शॉर्ट नोट्स में अपडेट करते जाओ। जो भी नया मिलता है अपडेट, जो खाली जगह छोड़ी थी अपडेट अपडेट अपडेट। तो ऐसा नहीं कि हर बार नए शॉर्ट नोट्स बनाना है, उसी शॉर्ट नोट्स को अपडेट करोगे। बात समझ में आई? तो ये सेवन स्टेप मेथड अगर आपने कर ली ना बेटा, तो आप हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट हो, हंड्रेड परसेंट। लेकिन हो तो ये जितना बोलने में या सात वर्ड लिखने में आसानी गई ना, ये करने में उतना ही टफ होता है। बाकी आपकी मर्जी, अगर आपको कोई और दूसरे तरीके से तरीका पता है तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हो, लेकिन आपके द्वारा मुझसे जो तरीका पूछा गया मैंने बताने की कोशिश करी बच्चों, ठीक है, कि सबसे पहले सिलेबस लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को पढ़ें, अच्छा नोट्स चयन करें, कोई भी नोट्स जो भी आप चूज कर रहे हैं वो सबसे अच्छा होना चाहिए। अगर एक बार नोट्स अच्छे मिल गए ना, उसके बाद कुछ नहीं बचा बेटा, पढ़ना ही तो है। कौन सा ग्राउंड में जाकर चार बजे उठकर आपको वहां पर वर्कआउट करना है, कौन सा आपको हंड्रेड ग्राम वजन के कारण बाहर कर देंगे, कितने भी लेकर बैठो और तुम एग्जाम दो। केवल नोट्स है सबसे मेन जो आपका हथियार है, वो एक बार सेलेक्ट हो गया ना, उसके बाद उसी नोट्स को पचास बार पढ़ो, मत भटको बाहर, है ना। एक बार अच्छा हो जाए और उस, उससे अपने शॉर्ट नोट्स को अपडेट करना चालू करो, उसको रीडिंग करो, शॉर्ट नोट्स बनाओ, रिवीजन रिवीजन रिवीजन, बार बार रिवीजन करो, फिर रिवीजन, फिर टेस्ट, फिर अपडेट, फिर revision test update, revision test update, revision test update. तो ये सेवन स्टेप मेथड अगर आपने अपना ली, हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट हो। Got it? कौन कौन सी? Syllabus, last year question paper, notes का चयन अच्छा, रीडिंग थ्री स्टेप मेथड। सबसे पहले आप कैसे रीडिंग करोगे, पेंसिल से, फिर पेन से, फिर हाईलाइट करोगे लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर से, उसके कीवर्ड्स निकालोगे, देन शॉर्ट नोट्स बनाओगे, शॉर्ट नोट्स को रिवीजन करोगे ताकि जो पढ़ा है वो चीज याद आए, फिर रिवीजन करने के बाद में टेस्ट दोगे, फिर उसके बाद अपडेट करोगे, फिर रिवीजन, फिर टेस्ट, फिर रिवीजन, फिर टेस्ट और फिर अपडेट। ऐसे कैसे नहीं होगा सिलेक्शन, है ना। अपने आप को बिल्कुल घिस डालो बेटा, बार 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 पढ़ो। कहते हैं ना, करत करत अभ्यास के जड़मति हो तो सुजान, रसरी आवत जात है सिल पर पड़त निशान। और ये बिल्कुल सही है, है ना, कि एक मासू मा, मतलब बोलना चाहिए मुलायम सी रस्सी भी बार बार अगर किसी पत्थर पर आती है, है ना, तो उस पे भी क्या कर देती है वो।
दरार ला सकती है या उसे तोड़ सकती है या उसे घिस सकती है, है ना? तो फिर तो आप तो अच्छे खासे बुद्धिजीवी वर्ग के लोग हैं, तो मुझे लगता है आपको ये फॉलो करेंगे तो कुछ लाभ मिलेगा। और बढ़िया मजे से पढ़ाई करें और अपने त्योहार को एंजॉय करें, है ना? बहुत ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। अच्छे खासे रक्षाबंधन का त्योहार है, अपने भाइयों से अच्छा अच्छा गिफ्ट लें और मन में सोचें कि अगली बार सूद समेत पोस्ट के साथ में बढ़िया से अपने सैलरी का गिफ्ट लेकर उसे दूंगा या दूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर इसके अलावा कोई डाउट हो, कुछ हो तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं।